Hello friends, welcome to easy notes for you online study channel. आप सबके अपने यूट्यूब चैनल पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज एक थोड़ी स्पेशल क्लास है आपकी Environment की, क्योंकि हम लोगों का जो एग्जाम है बहुत जल्दी आ रहा है। आपका एग्जाम 21 तारीख से स्टार्ट है और आपके एग्जाम के साथ मेरी टेंशन भी स्टार्ट है, क्योंकि आप लोग हमारे साथ तैयारी कर रहे हो, इसलिए बहुत जरूरी है कि आपके साथ साथ मेरे को भी टेंशन लेने की तो बहुत ज्यादा ही जरूरत है। तो इसी वजह से मैंने कहा कुछ टेंशन्स तो कम की जाए, देखा जाए कि भाई किस तरीके के क्या क्वेश्चंस आने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज की इस सीरीज को, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। सब लोग क्वेश्चन का आंसर करेंगे, याद रखिए अच्छे से आंसर करना है, पढ़ के आंसर करना है, ठीक है। तो चलो सीधे चलते हैं क्वेश्चन पे, टाइम वेस्ट नहीं करेंगे बिल्कुल भी। क्वेश्चन नंबर वन आपको दिखाने वाले हैं आपका पीपल एंड Environment यानी EVS से। UGC NET SET JRF यहाँ तक कि जितने भी कंपटीशन एग्जाम होते हैं उनमें पूछे जाते हैं ये क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने और टाइम स्टार्ट कर रही हूं अब। टाइम स्टार्ट हो गया है। क्वेश्चन नंबर वन का आपको आंसर करना है कि पर्यावरण से क्या अभिप्राय है, क्या मतलब होता है पर्यावरण का। सीमा, जिकरा, यशिका, परमार, नगमा, शंभू, राधा, पार्वती, आंसर करो question number one. Deepshikha, question number one आप लोगों के सामने, आपको सिर्फ पढ़ना है और आंसर करिए। आप ये समझिएगा कि आप लोग एग्जाम है आपका आज स्टार्ट हो गया है और आपके सामने ये क्वेश्चन आ गया, देन आप इस क्वेश्चन का क्या आंसर करोगे। पढ़ के करना, क्योंकि ऐसा ना हो कि ऑप्शन गलत हो। इस क्वेश्चन का क्या आंसर है, पर्यावरण से क्या अभिप्राय है? ऑप्शन नंबर सी, भौतिक जैविक सांस्कृतिक तत्वों की अंतःक्रियात्मक व्यवस्था जो अंतः संबंधित होते हैं। Question number one option number C. D कैसे होगा? मतलब एक ने अगर डी कह दिया तो सबने मतलब डी ही कहना है, कोई क्वेश्चन को पढ़ेगा भी नहीं। अब जरा वो लोग अपने अपने हैंड्स अप करिए जिन्होंने क्वेश्चन को पढ़ के आंसर किया था। कितने लोगों ने क्वेश्चन को पढ़ के आंसर किया था? Environment का पहला क्वेश्चन आपके सामने, सिंपल, क्या चीज नहीं आ रही proper clear? Question number one, जल्दी से, कितने लोगों ने क्वेश्चन को रीड किया था और फिर आंसर किया था?
यहाँ पर ये वाला ऑप्शन बिल्कुल गलत है और ऑप्शन नंबर डी ही सही है। लेकिन क्या करें कि आप में से बहुत से लोग ऐसे हैं जो पढ़ना नहीं चाहते हैं क्वेश्चन को। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। उसके अलावा भी यहाँ से क्वेश्चंस आते हैं, आप लोग एक बार पढ़िए इसको। आज का जो ये टॉपिक है ना, ये पढ़ने के लिए है, जरा सा एक बार पढ़िए। पर्यावरण का आशय होता क्या है? जहां जैविक अजैविक घटक हो, आसपास का वातावरण हो, पृथ्वी पर जीवन की संभावनाएं हो, उसके अंतर्गत ये सारे ही विकल्प यानी ये सारे ही जो ऑब्जेक्टिव यहाँ पर आपको दिए हुए थे, ऑप्शन दिए थे, ये सारे के सारे ही सही हैं। उसके अलावा आपका जो क्वेश्चन आता है लिथोस्फीयर से आता है कि लिथोस्फीयर में क्या-क्या चीजें आती हैं, तो उसमें आपको याद रखना है स्थल यानी कि जो जमीनी हिस्सा है, पर्वत, मैदान, रेगिस्तान। पर्यावरण में जीव मंडल आते हैं यानी पेड़ पौधे, जीव जंतु। बायोस्फीयर में जलमंडल में क्या-क्या चीजें आती हैं जिसे हम हाइड्रोस्फीयर कहते हैं, नदी, झील, तालाब, सागर जिसमें कि जल की उपस्थिति होती है। वायुमंडल यानी एटमॉस्फेयर, इसमें आता है क्षोभ मंडल और समताप मंडल। एक बार इसको पढ़ लीजिए बेटा। सिंपल मैं चेंज नहीं कर पाऊंगी साइड क्योंकि ऑलरेडी ये जो स्क्रीन है ऑलरेडी मैंने पहले फिक्स कर दी थी, इस वजह से प्रॉपर। बट बाकी लोगों को क्लियर आ रहा है कि नहीं आ रहा है? बाकी लोगों को क्लियर दिख रहा है कि नहीं दिख रहा है? क्वेश्चन दिख रहा है प्रॉपर? कहाँ पे क्या इशू आ रही है एक बारी मुझे बताना तो, कहाँ पे इशू आ रही है? अब अब देखना तो अभी प्रॉपर दिख रहा है? अभी देखो क्वेश्चन नंबर वन आप लोगों को प्रॉपर दिख रहा है अभी? ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए। Question number one option number D. Question number two आपके सामने, जहां जीव रहता है उस सटीक जगह को क्या कहते हैं? अब आंसर करना शुरू करिए। वो जीव जहां पर उस सटीक जगह को क्या कहते हैं जहां पर जीव रहता है। अभी ठीक है ना? चलो आंसर करिए, वहां जहां जीव रहता है उस सटीक जगह को हम क्या कहते हैं? हैबिटेट यानी आवास, इकोसिस्टम यानी पारितंत्र, निकेत या फिर बायोम, या फिर उपर्युक्त में से कोई भी नहीं, या फिर उपर्युक्त में से कोई एक या एक से अधिक।
अभी पूरा मैंने जूम कर दिया है ये वाला क्वेश्चन, बिल्कुल भी डिफिकल्टी नहीं होनी चाहिए इस क्वेश्चन को देखने में। अगर डिफिकल्टी आ रही है इट मींस कि आपका जो नेटवर्क है उसका इशू आ रहा है। Option number E none of the above या फिर ऊपर से एक से ज्यादा क्वेश्चन, ये वाला इस तरीके का ऑप्शन अब नया देखने को मिल रहा है जहाँ पे आपसे इस तरीके का ऑप्शन पूछा जाएगा। गुड इवनिंग बबली, आंसर करना बेटा। वह स्थान जहाँ जीव रहता है आवास कहलाता है। आवास स्पष्ट भौतिक लक्षणों से युक्त होता है। आवास उस स्थान को इंगित करता है जहाँ संपूर्ण जैविक समुदाय निवास करता है। ठीक है, तो यहाँ पर एक से ज्यादा ऑप्शन सही। क्वेश्चन नंबर थ्री आपके सामने, टाइम स्टार्ट कर रही हूं अब। क्वेश्चन नंबर थ्री आंसर करिए, क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर। पढ़ के सॉल्व करिएगा क्योंकि एग्जाम आ रहा है और बिना पढ़े तो आप लोग सॉल्व करेंगे ही नहीं, अदरवाइज गलत हो जाएगा। सद्दाम, पेपर वन है, Environment यूनिट है। प्रीति शिल्पा आंसर करो। ई ऑप्शन देखा ही नहीं, और अगर एग्जाम में आ गया फिर क्या होएगा। सामान्यतः पर्यावरण को निम्न प्रकार से वर्गीकृत किया जा सकता है, कौन सा एक इस वर्गीकरण का अंश नहीं है? Question number three, option number one परिचालन पर्यावरण इसका अंश नहीं है। क्वेश्चन नंबर थ्री, पर्यावरण किसी जीव के चारों ओर घिरी भौतिक जैविक दशाओं एवं उनके अंतःक्रिया को, यानी आपस में जो इंटरेक्शन है उसको शामिल किया जाता है। पर्यावरण में जैविक, अजैविक, सांस्कृतिक पर्यावरण को भी क्लासिफाइड किया जाता है। इन्हीं से पर्यावरण की रचना होती है। अगर हम बात करें कि निम्न प्रकार से वर्गीकृत किया जाता है क्लासिफाइड, तो अजैविक में क्या आएगा? वायुमंडल, जलमंडल, स्थलमंडल। जैविक में क्या आएगा? यानी जो जीव जिंदा है, उत्पादक, उपभोक्ता और अपघटक। सांस्कृतिक में सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक। जबकि अगर हम बात करें परिचालन की यानी ऑपरेशनल की, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थ्री ऑप्शन नंबर जो वन है वो गलत हो जाएगा। कौन कौन से क्लासिफाइड है उसको आपको ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर फोर, पर्यावरण किससे बनता है? आज ये स्पेशल क्लास है क्योंकि एग्जाम आ रहा है और दोपहर में मैंने क्लास नहीं ली है, इस वजह से अब मैं बीच-बीच में कभी भी सरप्राइज क्लासेस आपकी ले सकती हूँ। Environment is a composite state of, Question number four, biotic factors या फिजियोग्राफिक फैक्टर्स या अबायोटिक फैक्टर्स, पर्यावरण किससे बनता है? क्वेश्चन नंबर फोर, मुकेश के आंसर होगा बेटा, सब लोग पढ़ के आंसर करेंगे, इस चीज का ध्यान रखें। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है आप लोग, यानी कि जैविक घटक, भू आकृति जैसे स्थल मंडल हो गया आपका, है ना, आपने देखा आकाश मंडल हो गया, उसके अलावा अजैविक घटक। Question number five, question number five आप लोगों के सामने, और टाइम स्टार्ट कर रही हूं अब, पढ़ते चलिए, आंसर करते चलिए। किस एक का संबंध पर्यावरण की सुरक्षा से नहीं है, यानी किस, मतलब ऐसा कौन सा यहाँ पे रीजन है जिसकी वजह से हम कह सकते हैं कि वो पर्यावरण में प्रोटेक्शन का काम नहीं करता, करता है, बल्कि सुरक्षा को नहीं यहाँ पर करता है। नहीं मनीषा, ये रिकॉर्डेड क्लास नहीं है, ये लाइव क्लास है। आदिल आंसर करो, सब लोग जल्दी जल्दी इस क्वेश्चन का आंसर करो। Environment की बात हो रही है, कॉमन सेंस के जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन है ये वाले, जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन ही आते हैं एग्जाम में। Option number B poverty reduction, सतत विकास, धारणीय विकास तो आपका पर्यावरण सुरक्षा से संबंधित है। एयर कंडीशनिंग की बात करें तो उसमें भी कहीं ना कहीं पर्यावरण सुरक्षा से संबंधित जो नहीं है वो गरीबी, कागज के थैलों का प्रयोग करना ये भी पर्यावरण से संबंधित है, लेकिन जो पर्यावरण से संबंधित नहीं है, question number five option number B, गरीबी कम करने का संबंध पर्यावरणीय सुरक्षा से नहीं है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स, मान लीजिए इस तरीके का क्वेश्चन आ गया, अब क्या करेंगे, क्योंकि एग्जाम में तो ऐसे ही क्वेश्चन आएँगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स, आज तो पिक्चर वगैरह सब मेरी गड़बड़ हो गई, हट जाऊं मैं सामने से, तुम लोग कॉन्सेंट्रेट करो, that is better यार। क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्वेश्चन को जूम करें। अब देखिए, हाल ही के वर्षों में मानव गतिविधियों के कारण वायुमंडल में जो कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता में बढ़ोतरी हुई है, किंतु उसमें से बहुत सी वायुमंडल के निचले भाग में नहीं रहती हैं, क्योंकि क्योंकि किस वजह से? अभी देखिए इस क्वेश्चन को, क्वेश्चन नंबर सिक्स, अपने में वीडियो की क्वालिटी इनहेंस करके देखो बेटा कि जिससे कि आप लोगों का प्रॉपर दिखाई दे जाए। क्वेश्चन नंबर सिक्स, सही आंसर ऑप्शन नंबर बी यानी ओनली टू। ओनली टू। वैश्वीकरण, तेजी से बढ़ती हुई जनसंख्या, वनों की कमी, मानवीय गतिविधि के कारण हाल ही के वर्षों में वायुमंडल में जो कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता में वृद्धि हुई है, किंतु उसमें अधिकांश वायुमंडल के निचले भाग में नहीं रहती, जिसका मुख्य कारण है कि समुद्रों में पादप प्लवक प्रकाश संश्लेषण करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स और इसका सही answer only option number B. Iqbal good evening बेटा, ठीक है। Question number seven, question number seven, Parul बेटा जल्दी आंसर करो। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन, पर्यावरण अपकर्ष से क्या अभिप्राय होता है? और इस क्वेश्चन का सही आंसर है question number seven, option number D, उपर्युक्त सभी, यानी एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन, पर्यावरणीय गुणों का पूर्ण रूप से निम्नीकरण यानी लो लेवल पे चला जाना, मानवीय क्रियाकलापों से विपरीत परिवर्तन लाना और पारिस्थितिकी असंतुलन, ये सारी चीजें एनवायरमेंट को खराब करती हैं या इसको डिग्रेड करती हैं। Question number seven, question number eight, question number eight आपके सामने, आंसर करना शुरू करिए अब। Environment के क्वेश्चन है और ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपके आने के चांसेस हैं, ठीक है ना। जिसको भी प्रॉपर विजिबिलिटी नहीं आ रही है, वीडियो की क्वालिटी बेटा थोड़ा सा एनहेंस कर लो, थोड़ा सा जूम कर दें, एक मिनट रुकिए, पढ़िए, पढ़ लीजिएगा, थम्स अप करिएगा।
शिल्पा, मैंने कल Telegram पर भी दिया था, ठीक है, Telegram पर भी इकोनॉमिक्स क्लास का डिटेल दिया था, बट बहुत ही कम बच्चों ने अटेंड किया। और उसके बाद सबसे ज्यादा हैरानी की बात है, जब एग्जाम आ रहा है उसके बावजूद भी कैसे छोड़ दिया गया क्लास को। क्वेश्चन नंबर 8, सही आंसर है option number D, it is bound by the procedure laid down under the code of civil procedure. ये सिविल प्रक्रिया संहिता 1908 के तहत निर्धारित प्रक्रियाओं में बंधा है। किसके बारे में बात हो रही है? क्वेश्चन नंबर 8, एनजीटी। एनजीटी की स्थापना कब हुई थी या एनजीटी की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में हुई थी, बताएगा कोई? एनजीटी क्या चीज है? नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। अगर मैं आपसे पूछूं इसकी स्थापना कब हुई थी तो कब हुई थी भाई, जल्दी बताओ। क्वेश्चन नंबर 8, इसकी स्थापना 11वीं पंचवर्षीय योजना में 18 अक्टूबर 2010 को स्वस्थ पर्यावरण के अधिकार के अनुरूप हुई थी, जो अनुच्छेद 21 के अंतर्गत जीवन के अधिकार का अंग माना जाता है। यहां से क्वेश्चन आता है आपका। ये अधिकरण व्यक्तियों, संपत्ति और उनसे जुड़े हुए, उनसे संबंधित मामलों में हुए नुकसान के राहत और मुआवजा देने पर विचार करता है। ये पर्यावरण संरक्षण, वनों के आरक्षण, संरक्षण से संबंधित मामलों के प्रभावी और शीघ्र निपटान की व्यवस्था करता है या व्याख्या करता है। किस अनुच्छेद के अंतर्गत हुई थी? आशु मैं देखती हूँ बेटा, जल्दी उसकी भी क्लास अटेंड कराती हूँ। नगमा आपने की थी? चलो वेरी गुड। जो भी मैं आप लोगों को क्लासेस दे रही हूँ पेपर 2 PYQ, that is also very important. NGT के बारे में 3 क्वेश्चन आते हैं, जैसा कि एक आपके सामने स्टेटमेंट में है, दूसरा आपसे पूछा जाता है उसका ईयर, तीसरा पूछा जाता है कि कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत इसकी स्थापना की गई, अनुच्छेद 21। ये चीजें पहले किसने पढ़ी हैं, जरा एक बारी मुझे जरा सा बता देना। क्वेश्चन नंबर 9, किसने इस तरीके से क्वेश्चन को पढ़ा है और ये पूरा का पूरा पीडीएफ सिर्फ उसको मिलेगा जो क्लास को पूरा अटेंड करेगा। राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण अधिनियम 2010 भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से कौन से प्रावधान के अनुरूप हुए थे? क्वेश्चन नंबर 9 आपके सामने पढ़ा है ये वाला क्वेश्चन, वेरी गुड, जल्दी जल्दी आंसर करो भाई, आगे भी क्वेश्चंस दिखाने हैं आप लोगों को। Environment के, जनरल अवेयरनेस के, करंट अफेयर के क्वेश्चन यहीं से आएँगे आपके। पॉलिटिकल साइंस का अभी एग्जाम डेट नहीं आई बेटा।
Question number nine, correct answer है ऑप्शन नंबर वन, यानी कि केवल एक। अनुच्छेद 21 के अंतर्गत जीवन के अधिकार का अंग माना जाता है। कौन से अधिनियम के तहत, यानी कौन से कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के तहत या कौन से प्रोविजन के तहत इसका जो अधिनियम किया गया था नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट, तो वो है अनुच्छेद 21। अभी अभी आप लोगों ने पढ़ा था, सेम क्वेश्चन अभी अभी आप लोगों ने पढ़ा था, ठीक है। अगला देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन, क्वेश्चन नंबर टेन, भारत में राष्ट्रीय हरित, पढ़िए जरा क्वेश्चन नंबर टेन, आप ही पढ़ेंगे और आप ही आंसर करेंगे, आप ही पढ़िए, आप ही सॉल्व कीजिए, क्योंकि एग्जाम में पूरा दारोमदार आप ही के ऊपर है। मैंने पूरा जूम कर दिया बेटा। भारत में राष्ट्रीय हरित अधिकरण किस वर्ष में स्थापित किया गया था? अभी अभी बताया है क्वेश्चन नंबर टेन का आंसर। नगमा एक बार फिर से रिफ्रेश करके स्टार्ट करो बेटा। एनजीटी के बारे में मैंने एक आर्टिकल बताया था, आर्टिकल याद रखना है, यानी प्रोविजन याद रखना है, ईयर याद रखना है। सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी 2010। क्वेश्चन नंबर 11, राष्ट्रीय हरित ट्रिब्यूनल प्रभावी हुआ कब से? मतलब मजेदार क्वेश्चन है, फटाफट सॉल्व करते जाइए। क्वेश्चन नंबर 11, कब से प्रभावी हुआ? ये चीजें छोटी-छोटी होती हैं, बट एक्चुअली हम लोगों को कोई बताता नहीं है कि इस तरीके से भी काम करना है, अदरवाइज मार्क्स फुल आए। हरित, अ, राष्ट्रीय हरित ट्रिब्यूनल, जिसे हम नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी एनजीटी कहते हैं, कब से प्रभावी हुआ? क्वेश्चन नंबर 11, ऑप्शन नंबर अक्टूबर 2010 से। सेम क्वेश्चन है, रिपीट किए जा रहे हैं, याद रखिए, सोच समझ के आंसर करेंगे, आंसर बिल्कुल सही आएगा। क्वेश्चन नंबर 12 पढ़िए और आंसर करिए। थैंक यू नगमा, बस आप लोगों को अच्छी लगनी चाहिए और चीजें, कंटेंट आपको समझ में आना चाहिए। क्वेश्चन नंबर 12, मजेदार क्वेश्चन है आपके, और यकीन मानिए इनमें से कोई ना कोई क्वेश्चन आपके सामने जरूर टकराएगा। क्वेश्चन नंबर 12, जिकरा बिल्कुल बेटा मैं उस पर भी लगी हूँ, जैसे ही मेरे पास सोशलॉजी का अवेलेबल होता है मैं आपको करवाती हूँ बेटा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर 12, ऑप्शन नंबर अभी ये भी बताया था आपको, कौन सी पंचवर्षीय योजना के तहत एनजीटी 11वीं पंचवर्षीय योजना, very good job. Question number 13, बस इसी से ही मिलते जुलते क्वेश्चन आएँगे आपके। क्वेश्चन नंबर 13 आंसर करिए, बस उसी को घुमा घुमा के डालेंगे जैसे मैंने डाले अभी। और अभी लास्ट में मैं एक बहुत मजेदार चीज बताऊँगी जिसे आप यकीन नहीं करोगे, बहुत ही एक अच्छी चीज बताऊँगी लास्ट में क्वेश्चन के। Thank you Shilpa. Public administration का एग्जाम अभी डेट आया नहीं न्यासा, लास्ट में जो मैं बताऊँगी ना आप लोग हैरान हो जाओगे इस चीज को सुन के। क्वेश्चन नंबर 13, सीमा बेटा क्वेश्चन नंबर जरूर जरूर लिखो बेटा। रोहित 13 का ध्यान से बेटा क्वेश्चन करो जरा। इस क्वेश्चन का सही आंसर ओनली 2 यानी ऑप्शन नंबर बी ओनली। हरित अधिकरण यानी एनजीटी किस प्रकार केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड यानी सीपीसीबी से भिन्न है? तो एनजीटी पर्यावरणीय न्याय उपलब्ध कराता है, उच्चतम न्यायालयों में मुकदमे के भार को कम करने में सहायता करता है। सीपीसीबी झरनों कुओं की सफाई को प्रोत्साहित करता है और देश में वायु की गुणवत्ता में सुधार लाने का लक्ष्य करता है। क्वेश्चन नंबर 13 यहाँ पर है इस चीज का पूरा एक्सप्लेनेशन। एनजीटी के बारे में आपने ये पढ़ लिया था। एनजीटी की स्थापना का मुख्य उद्देश्य पर्यावरण संबंधी जो विवाद है, जो मुद्दे हैं, उनको जल्दी से निपटाना। सीपीसीबी क्या है? केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड। इन दोनों के बीच में डिफरेंस या फिर डिट्टो ऐसा ही क्वेश्चन आ जाएगा। सीपीसीबी एक वैधानिक निकाय है जिसे 1974 में जल प्रदूषण निवारण नियंत्रण अधिनियम 1974 के तहत स्थापित किया गया। जलवायु प्रदूषण की गुणवत्ता संबंधी मामलों में तकनीकी रिपोर्ट उपलब्ध कराना और गुणवत्ता में सुधार करना इसका जो मेन काम है। ठीक है, समझ रहे हो ना? कंटेंट अगर समझ में आ गया तो बाकी चीजें तो बहुत इजी हैं। क्वेश्चन नंबर 14 आपके सामने, टाइम स्टार्ट कर रही हूं अब।
क्या डरा दिया मैंने? मैंने किसको डरा दिया भाई? लेकिन आज मुझे सच में बहुत अच्छा लग रहा है इस बात के लिए, क्योंकि मैंने आज एक कम्युनिटी पोस्ट पर मैंने एक पोस्ट डाली थी और मुझे जानकर बहुत अच्छा लगा इस चीज को कि वहां पर मैंने पूछा था कि आज आपने अपना डे क्या, अ, मतलब मान के सेलिब्रेट किया, ठीक है। तो उसमें कुछ लोगों ने तो चलो ठीक है उसमें, अ, जो है टिक किया, उस पोल में आंसर किया, लेकिन जिन लोगों ने डायरेक्ट कमेंट किया मुझे सच में उनका पढ़ के बहुत अच्छा लगा, क्योंकि उन्हों-, उनका कहना था कि हमने शहीदी दिवस के रूप में मनाया, पुलवामा में जो अटैक हुआ था उसकी वजह से हमने कोई वैलेंटाइन डे नहीं उनको पता था किसी, उन्होंने ये नहीं कहा नहीं भाई मेरे को कहते देश शहीद जो हमारे देश के हुए हैं उनके लिए जो शोक दिवस है कहते हमने आज वो मनाया। तो मुझे ऐसे कमेंट पढ़ के बहुत ही अच्छा लगा कि आप लोग सच में कितना बड़ा सोचते हो, कितना बड़ा, मतलब कमेंट करके स्पेशली जो बताना है ना, मतलब माइंड ब्लोइंग। यस, तुमने भी कमेंट किया था नगमा। तो ये बहुत ही अच्छी प्राउड की बात है कि आज भी हमारे इंडिया में ऐसा नहीं है कि वैलेंटाइन डे ये तो बाहर की संस्कृति हो गई, बट आज भी मुझे बहुत अच्छी लगता है कि आप लोगों ने अपने देश के बारे में सोचा। Really proud of you. Question number 14, option number 2 and 3, किसके बारे में बात हो रही है? APEDA फुल फॉर्म पूछा जा सकता है, agriculture process food product export development authority, यानी NPOP के क्रियान्वयन के लिए NOP, इसका भी फुल फॉर्म आता है, कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण सचिवालय के रूप में काम करता है भारत में जैविक कृषि के संदर्भ में, जो चीज सही है। सिक्किम भारत का पहला पूरी तरीके से जैविक राज्य बन गया है। आप कहते हैं करंट अफेयर कहाँ से आता है, तो यहां से आता है करंट अफेयर, जहां पे सिक्किम का पूछा कि पहला कौन फुल्ली ऑर्गेनिक स्टेट है, समझ रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 14 एक्सप्लेनेशन दिया है, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि एक्सप्लेनेशन जरूर पढ़ें। क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर 15 आंसर करना शुरू करिए। अभी अभी इस क्वेश्चन का आंसर भी किया था आप लोगों ने, पढ़ा भी था, आराम से बता सकते हो इस क्वेश्चन का सही answer. Very good simple Srishti, Babita, ध्यान से नहीं पढ़ा क्वेश्चन, मैं क्वेश्चन को रिपीट कर रही हूं, याद रखिए घुमा फिरा के वही क्वेश्चन आएंगे। भारत का पहला जैविक खेती पर आधारित जो राज्य है वो कौन सा है? तो सही answer option number C Sikkim. बेटा इतना छोटा क्वेश्चन है जिसके लिए पोल ही नहीं डाल पाई, टाइम ही नहीं मिल पाया। <laughs> क्वेश्चन नंबर 16, ये वाले क्वेश्चन तो मतलब वो वाले क्वेश्चन हो गए जिसमें आप लोगों को याद हो जाए सारी चीजें। और क्योंकि हमारे देश में जैविक खेती पर सबसे ज्यादा जोर दिया जा रहा है, इस वजह से इस इन क्वेश्चन का आना लाजमी है। क्वेश्चन नंबर 16 का भी आंसर आपको पता है। जल्दी से वीडियो को लाइक करो सब लोग। रोहित, मोगरा, सुरजीत, सीमा, मनीषा, हुमा, अक्षु, जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर लो। भारत के निम्नलिखित राज्यों में किसे देश का प्रथम पूर्ण रूप से जैविक राज्य घोषित किया गया? फिर से 16 का सही आंसर, वेरी गुड बेटा, option number C Sikkim. Question number 17, अब मान लीजिए कौन सा दुनिया का पहला 100% जैविक राज्य है? अभी तो आपने इंडिया का बता दिया, चलो भाई सबको याद हो गया, बट इन केस अगर आपसे पूछ लिया गया वर्ल्ड का, वर्ल्ड का पूछ लिया, देन क्या करेंगे आप आंसर? क्वेश्चन नंबर 17, आज यही पढ़ा था गुलफशा, वेरी गुड। अब बहुत ही देखो हम क्या कहते हैं ना, आपसे कॉमन सेंस वाले क्वेश्चन आते हैं। दुनिया का पहला जैविक राज्य कौन सा है? राधा क्या आंसर होगा? खुशबू, सना, प्रॉपर नहीं दिख रहा बेटा, वीडियो की क्वालिटी बेटा एनहेंस करो। यहाँ पर भी क्वेश्चन नंबर 17 सही आंसर ऑप्शन नंबर सी ही है, यानी कि सिक्किम भारत का दुनिया का पहला 100% जैविक राज्य है सिक्किम, यानी यहाँ पर भी आपका ऑप्शन नंबर सी होगा। अब देख से देख रहे हैं क्वेश्चन को कैसे यहाँ पर, अ, जो है फ्लिप किया जा रहा है। Assertion reason, question number 18, time starts now. मजेदार क्वेश्चन है, घुमा घुमा के दिया जा रहा है, मतलब कभी बॉल इधर से आ रही है, कभी बॉल उधर से आ रही है। अभी आपकी बैटिंग पे है कि क्या करते हो उसका। प्राकृतिक पर्यावरण स्वच्छ होता है और मानव क्रियाएं पर्यावरणीय प्रदूषण का कारण होती हैं। क्वेश्चन नंबर 18, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए अगर आप लोग चाहते हो कि एग्जाम तक आपकी बेहतरीन तैयारी हो जाए।
क्या होगा इस क्वेश्चन का सही आंसर? नेचुरल Environment क्लीन होता है, बिल्कुल सही, लेकिन क्यों होता है, क्यों होता है इसका जवाब इस रीजन में नहीं है। इस रीजन में दूसरी बात करी गई है और वो करी गई है मानव क्रियाओं की, कि मानव क्रियाएँ ह्यूमन एक्टिविटी रिस्पॉन्सिबल है फॉर Environment पॉल्यूशन। दोनों ही स्टेटमेंट सही हैं, लेकिन नॉट अ करेक्ट एक्सप्लेनेशन। अगर करेक्ट एक्सप्लेनेशन के लिए नेचुरल Environment क्लीन क्यों होता है इसका आंसर होना चाहिए था और स्टेट, स्टेटमेंट नंबर 2 पे। तो इस तरीके से असर्शन रीजन में हमेशा याद रखिए स्टेटमेंट 1, स्टेटमेंट 2। आप सबसे पहले देखिए स्टेटमेंट 1 सही है कि नहीं, स्टेटमेंट 2 सही है कि नहीं। अगर दोनों सही हैं तो फिर ये देखिए कि इसका आंसर आपके स्टेटमेंट नंबर 2 में है कि नहीं, तभी आपका एक्सप्लेनेशन जो है वो सही होगा। क्वेश्चन नंबर 18 पढ़ लीजिएगा इसको। क्वेश्चन नंबर 19, थैंक यू बबीता, आंसर करो बेटा क्वेश्चन नंबर 19। अब इस क्वेश्चन को पढ़ो बेटा दीप योगिक। पहली बात तो U N F triple C का यहाँ पर फुल फॉर्म आता है एग्जाम में, that is also very important. तो क्या होगा, the United Nation Framework Convention on Climate Change is an international treaty drawn at question number 9, option number B, Rio de Janeiro में 1992 में संयुक्त राष्ट्र संघ के पर्यावरण विकास सम्मेलन में किया गया था, United Nation Framework Convention on Climate Change. Question number nine, uh, sorry, question number 19। अगला क्वेश्चन जल्दी से देखो, मैं इसीलिए तो बेटा एक्सप्लेनेशन ही नहीं बता रही हूँ, वो लोग तुम पढ़ना। जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र संघ का कन्वेंशन ढांचा किससे संबंधित है? 30 सेकंड मिलेंगे इस क्वेश्चन के लिए। अब्दुल्ला किधर जाते हो बेटा, कहाँ लेट हो जाते हो? इस समय बहुत इंपॉर्टेंट क्लास चल रही है बेटा। सहानी इकोनॉमिक्स, जल्दी से जल्दी आंसर करते चलो। याद रखिए एक चीज का कि हो सकता है आपको क्वेश्चन के आंसर आते हो, बट अगर टाइम मैनेजमेंट नहीं है देन आप लॉस्ट कर सकते हो आते हुए क्वेश्चंस भी। जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र का कन्वेंशन ढांचा किससे संबंधित है? Option number D, green house गैसों के उत्सर्जन में कमी। ठीक है, इस क्वेश्चन का सही answer option number D. Question number 21, अभिष्ट राष्ट्रीय निर्धारित अंशदान पद को कभी-कभी समाचारों में किस संदर्भ में देखा जाता है? टाइम स्टार्ट अब, 30 सेकंड का टाइम दिया जा रहा है आपको।
क्वेश्चन नंबर 21 किसके बारे में बात हो रही है? इंटेंडेड नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन। और इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जलवायु परिवर्तन का सामना करने के लिए विश्व के देशों के द्वारा बनाई गई कार्य योजना। Question number 21 option number B. और यहाँ पर इसका फुल फॉर्म भी दिया है आईएनडीसी का, इंटेंडेड नेशनली डिटरमाइंड कंट्रीब्यूशन। और इसका यूएनएफ ट्रिपल सी का भी यहाँ पर फुल फॉर्म पूछा जाता है। आईएनडीसी में किन बातों पर जोर दिया गया? सतत जीवन शैली, स्वच्छ आर्थिक विकास, प्रदूषण उत्सर्जन तीव्रता में कमी। ये चीजें आपसे पूछी जा सकती है कि आईएनडीसी में किन किन चीजों पर जोर दिया गया था। स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन है ये। Question number 22, question number 22 time start हो गया अब। मुकेश 40 सेकंड देना इस क्वेश्चन में। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 भारत सरकार को सशक्त करता है कि, क्वेश्चन नंबर 22, काजल एक्चुअली पेपर 2 की क्लासेस मैं नहीं लेती हूँ, बट यस जो भी मेरे पास पीवाईक्यू अवेलेबल होते हैं फॉर पेपर 2 वो मैं करवा देती हूँ, ठीक है। अभी रिसेंटली मैंने होम साइंस, हिंदी, इकोनॉमिक्स और फिलोसॉफी के पीवाईक्यूज कराए हैं और आगे आगे भी मैं कुछ ना कुछ करवाती ही रहूंगी। Question number 22 correct answer is option number B, यानी ओनली 2, ठीक है। यानी जो पर्यावरण, अ, संरक्षण अधिनियम 1986 है, विभिन्न स्रोतों से पर्यावरणीय प्रदूषकों के उत्सर्जन विसर्जन के मानक निर्धारित करने के लिए है। ध्यान से देख लीजिएगा इसको, बहुत ध्यान से, क्योंकि यहां से इसी तरीके के क्वेश्चन दिखाई देंगे। क्वेश्चन नंबर 23, 30 सेकेंड इस क्वेश्चन, इस क्वेश्चन के लिए। एजेंडा 21 किससे संबंधित है? इससे पहले वाले क्वेश्चन मुकेश अभी मैं दे दूंगी बेटा ये पीडीएफ, आराम से पढ़ना। प्रिया आंसर करो बेटा। UPICA music company, Vaishali, agenda 21। सब लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है प्लीज चैनल के मेंबर्स बन जाइए, क्योंकि बहुत जल्दी मैं मेंबरशिप मोड ऑन करूंगी। क्लासेस की मैं बैचेस नहीं लगाती हूँ, बट यस मैं इतना जरूर चाहूंगी कि आप लोग चैनल को जरूर सपोर्ट करें। एजेंडा 21 किस क्षेत्र से संबंधित है? क्वेश्चन नंबर 23।
Option number one sustainable development यानी कि सतत विकास। 23 ऑप्शन नंबर वन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 23 ऑप्शन नंबर वन, इसको डिटेल आप लोग पढ़ लेना, ये पीडीएफ दे दूँगी। क्वेश्चन नंबर 24, पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव कब आयोजित हुआ था? अभी तक पीवाईक्यूज आप देख रहे थे, अभी तक आप क्वेश्चंस ऐसे देख रहे थे कि जो नॉर्मल क्वेश्चंस थे, ठीक है, बट ये क्वेश्चंस ऐसे हैं जो न्यू क्वेश्चन है आपके ही Environment सेक्शन से। पृथ्वी शिखर सम्मेलन के बारे में आप लोग जानते हैं, लेकिन पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव क्या चीज है, कौन कौन जानता है? एक बार हैंड रेज करो अपने इसके बारे में। पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव कब आयोजित हुआ था? 1997 में। 1997 में प्लस फाइव आयोजित हुआ। पृथ्वी शिखर सम्मेलन पहला हुआ था रियो सम्मेलन में 1992 में। उसके पाँच साल के बाद पृथ्वी सम्मेलन प्लस फाइव का आयोजन 1997 में अमेरिकी शहर न्यूयॉर्क में किया गया था। इस पृथ्वी सम्मेलन के आयोजन का मुख्य उद्देश्य टिकाऊ विकास के लिए सतत व्यापक कार्य योजना एजेंडा 21 को लागू करने की दिशा में उठाए गए कदमों का मूल्यांकन करना था। मनीषा कोई बात नहीं बेटा, बाद में देख लेना, अगर अभी प्रॉपर नहीं देख पा रहे तो रिकॉर्डेड क्लास भी देख सकते हो। रियो प्लस ट्वेंटी का जो का जो शॉर्ट नेम है वो क्या है? मतलब ऐसे क्वेश्चन अगर आपको कोई दिखा दे तो फिर मजा ही आ जाए, फिर टाइम लग जाएगा बेटा ज्यादा ही। फिर <laughs> मुझे तो पोल देने में कोई इश्यू नहीं है, बट मैं चाह रही हूँ आप लोग जल्दी जल्दी कर लो, डेट इज वाई मैं पोल नहीं डाल रही थी। अब 25 का आंसर करिए। चलिए, ऐसे क्वेश्चन मेरे को नहीं लगता कि आप लोगों ने कोई इकट्ठे लगाए होंगे। रियो प्लस ट्वेंटी का जो संक्षिप्त नाम है, जो शॉर्ट नेम है, वो क्या है? 25, बहुत सोच के आंसर करना, बहुत सोच के। अब देखो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, धारणीय विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन, रियो प्लस ट्वेंटी का संक्षिप्त नाम है। एक बार इसका एक्सप्लेनेशन देखिएगा, मैं जूम कर रही हूँ।
धारणीय विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का संक्षिप्त नाम है Rio plus twenty. Rio de Janeiro पृथ्वी सम्मेलन के 20 साल के बाद बीस बारह, बीस से 22 जून 2012 को रियो डी जेनेरियो में ही आयोजित किए जाने वाले इसे रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन कहा जाता है। और रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन के बाद द फ्यूचर वी वांट शीर्षक से एक संयुक्त घोषणा जारी की गई थी, जिसमें धारणीय विकास को आधार या बल दिया गया। Question number 25 option number B. Question number 26, question number 26, thank you Nagma. मतलब ये क्वेश्चंस आपको कोई कोई करवा दे तो मान जाए, और यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं। आमतौर पर समाचारों में आने वाला रियो प्लस ट्वेंटी सम्मेलन है क्या चीज? क्वेश्चन नंबर 26, अभी अभी बताया था ये वाला question. Very good, option number 1 Sneha, very good job बेटा। धारणीय विकास, सॉरी किधर गया, ऑप्शन नंबर 1 इस क्वेश्चन का सही आंसर है धारणीय विकास यानी सस्टेनेबल डेवलपमेंट पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन। क्वेश्चन नंबर 27, ये भी अभी अभी बताया था आपको। <laughs> ओह माय गॉड। अब इस क्वेश्चन का आंसर करिए। क्वेश्चन नंबर 27, अभी अभी इस क्वेश्चन का आंसर मैं बता के हटी हूँ। मतलब जो चीज पढ़ रहे हो वही चीज सॉल्व कर रहे हो, उसी में ही एक्सप्लेनेशन में ही आपके आंसर हैं। प्लस ट्वेंटी का जो शीर्षक है वो क्या था? सुधीर गुड इवनिंग बेटा, बहुत ध्यान से देखिए और अभी मैं बताती हूँ आपको, थोड़ा सा रुक जाओ बस, कंप्लीट होने ही वाला है। देन मैं आपको बताती हूँ कि आज आपने क्या अचीव किया है। The future we want, question number 28, question number 28 answer करिए जरा इस क्वेश्चन का। श्वेता बेटा क्या आंसर होगा 28? बस एक बार क्वेश्चन को आप सबसे रिक्वेस्ट है कि सही करो या गलत करो, क्वेश्चन को जरूर रीड करो एक बार। अब क्या लिखा है, हम लोग कहते हैं जनरल अवेयरनेस, हम कहते हैं करंट अफेयर। मैम कैसे क्वेश्चन आते हैं, ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। हेलो रविकांत, आंसर करो बेटा। यहाँ पर आज Environment के क्वेश्चंस चल रहे हैं। समाचारों में कभी-कभी दिखने वाला एजेंडा 21 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए कि उनमें से कौन सा सही है। क्वेश्चन नंबर 28 ऑप्शन नंबर 1, धारणीय विकास के लिए वैश्विक कार्य योजना है। क्वेश्चन नंबर 28।
ये माय गॉड, आज तो लुढ़क रहे हैं बच्चे Environment में। इसका एक्सप्लेनेशन दिया है, अब आपसे रिक्वेस्ट है कि जरा इसका एक्सप्लेनेशन जरूर पढ़ लेना, क्योंकि हो सकता है कि यहाँ से कोई, देखिए क्वेश्चन सेम आता है या नहीं आता है वो तो सेकेंडरी मैटर है, बट अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है तो नेचुरल सी बात है कि आपका जो आंसर होगा वो डेफिनेटली सही होगा। बट यहाँ पर ये ऑप्शन मेरे को लगता है मैंने किसी और का डाल दिया है, बट फिर भी पढ़ लेना एक बार, क्योंकि एजेंडा 21 के बारे में लिखा गया है, लेकिन इसका जो सही आंसर वो ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर 1 ही है आई थिंक यार सही है, देख लेना एक बार पढ़ लेना इसको, कंफ्यूजन हो तो बताना। एजेंडा 21 की जो सही परिभाषा है वो कौन सी है? क्वेश्चन नंबर 29, मैं खुद कंफ्यूज हो गई यार ऐसे क्वेश्चन देख के। 29, अभी मैं बताती हूँ किधर के क्वेश्चन क्या है। तुम लोग आज क्या कर रहे हो तुम लोगों को पता भी नहीं है, तुम लोग को अपना टैलेंट नहीं पता है। दीपशिखा दिख रहा है बेटा? आंसर करिए, एजेंडा 21 की जो सही परिभाषा है वो कौन सी है? और यहाँ से उठा उठा के दे रहे हैं आपके UGC NET वाले। मुझे बहुत हैरानी है ऐसे क्वेश्चंस को देख के, इसीलिए मैंने आज स्पेशल क्लास डाल दी। जैसे ही मैंने इसको देखा मैंने कहा यार ये तो छोड़ने लायक है ही नहीं है। 21वीं सदी में विश्व पर्यावरण संरक्षण हेतु कार्य योजना, क्वेश्चन नंबर 30, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए कि UGC NET NTA question किधर से डाल रहा है, मेरे को सोर्स मिल गया ये वाला। क्वेश्चन नंबर 30, मैंने कहा यार इधर से क्वेश्चन आ रहे हैं, हम लोग सोच रहे हैं परेशान हो रहे हैं किधर से क्वेश्चन आ रहे हैं, बट आ यहाँ से रहे, मेन गोडाउन इधर का है। अक्षु अभी रुकना बेटा, अभी क्लास के एंड में एक बहुत ही अच्छी चीज बताऊँगी जो तुम लोगों को हैरानी होगी। क्वेश्चन नंबर 30 सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यानी धारणीय विकास लक्ष्य 2030 तक प्राप्त किए जाने हैं, यही सही है। क्वेश्चन नंबर 30 पूरा एक बार पढ़ लीजिएगा, ऑप्शन नंबर बी सही है। ठीक है, पूरा डिटेल 2030 तक प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया है। और ये जो क्लब ऑफ रोम द्वारा 1972 में वैश्विक think tank club, club of Rome द्वारा प्रकाशित लिमिट्स टू ग्रोथ में यह तथ्य प्रस्तुत किया गया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 31, Question number thirty one, time start हो गया अब। समृद्धि की सीमा की अवधारणा का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? क्वेश्चन नंबर थर्टी वन। बिल्कुल याशिका, मैं उस पर भी काम करती हूँ बेटा, ठीक है। ये जो पीडीएफ है ये Telegram पे नहीं मिलेगी बेटा, Website पर मिलेगी, ठीक है, क्योंकि Telegram पे स्पेस कम है, ऑलरेडी सोलह सौ वहां पर पीडीएफ है, काफी बुक्स भी हैं, तो ये पीडीएफ Website पर मिलेगी। सही आंसर क्लब ऑफ रोम। इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन नंबर वन, समृद्धि की सीमा की अवधारणा का प्रतिपादन क्लब ऑफ रोम के द्वारा किया गया। Question number thirty two, question यहां से आ रहे हैं कि नहीं? जिनको लगता है यहां से क्वेश्चन आ रहे हैं, एक बार अपने अपने हैंड्स अप करें। एक मिनट, वो लोग अपने अपने हैंड्स अप कर दीजिए जिनको लगता है कि नहीं भाई यहां से क्वेश्चन आ रहा है, सच में आ रहा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, सलीम बेटा Telegram पर बिल्कुल स्पेस नहीं बची है, ऑलरेडी मेरा बहुत सारा कंटेंट है बेटा वहां पे, इसीलिए Website पे है, कुछ नहीं करना है। जैसे आप यूट्यूब को सर्च करके आते हो डिट्टो वैसे ही आपको करना है, और बल्कि वो भी नहीं करना है, सिर्फ आपको लिंक पे क्लिक करना है जो कि इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे है। गोडाउन मिल गया, बिल्कुल बिल्कुल गोडाउन ही मिल गया, तो बाकी का सप्लाई का तो मटेरियल का तो कोई टेंशन ही नहीं है। दो हज़ार तीस सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करना दो हज़ार तीस तक। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, नाइनटीन एटी सेवन में संयुक्त राष्ट्र में पर्यावरण से संबंधित एक प्रतिवेदन की प्रस्तुति के उपरांत धारणीय विकास पर चर्चा आरंभ हुई थी, और ये प्रतिवेदन कौन सा था? क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, थर्टी थ्री, मतलब ऐसे क्वेश्चन जो मतलब वन हंड्रेड वन परसेंट ये क्वेश्चन आ रहे हैं बिल्कुल। बस नगमा दो तीन क्वेश्चन बचे हैं, दो तीन क्वेश्चन बचे हैं बस बेटा, थोड़ा सा और। थर्टी फाइव का मैंने लिखा है, थर्टी फाइव मैंने लिखा था स्क्रीन पर भी आपने देखा हो अगर। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, जल्दी जल्दी आंसर करिए, और वीडियो को जिन्होंने भी लाइक नहीं किया है जल्दी से लाइक करिए और चैनल के मेंबर बन जाइए। जैसे आप लोग नाम देख रहे हो ब्लू रंग में, ग्रीन रंग में, ऐसे आप लोग भी रंग सकते हो। होली आ रही है, पहले पहले रंग जाओ भाई। Question number thirty three, option number B, our common future. धारणीय विकास पर जो चर्चा आरंभ हुई उसका प्रतिवेदन था, यानी रिपोर्ट का नाम था our common future. Question number thirty four, ये वाला क्वेश्चन तो आया हुआ क्वेश्चन है, बाई गॉड ये लोग किधर से उठा के डाल रहे हैं।
कोई बात नहीं नगमा, कोई बात नहीं बेटा, आंसर करिए, मैं जूम कर देती हूँ एक बार इस क्वेश्चन को। क्वेश्चन है कि सतत विकास मानव समाज के कल्याण हेतु महत्वपूर्ण है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात हुई है। दूसरा लिखा है कि सतत विकास से अभिप्राय ऐसे विकास से है जो भावी पीढ़ियों की जरूरतें पूरा करने की योग्यता को प्रभावित किए बिना वर्तमान समय की आवश्यकता को पूरी करता है। कौन सा सही होगा इसका आंसर? सस्टेनेबल डेवलपमेंट से जुड़ा ये क्वेश्चन। अच्छा, क्विज चल रहा है, एक मिनट रुको जरा देख लूं। ऑप्शन नंबर वन इस क्वेश्चन का सही आंसर। ध्यान से देखिए, बस कंप्लीट होने वाला है, फिर आराम से कर लेना क्विज वगैरह, कोई बात नहीं, ठीक है। आज उसके बाद ये वाला क्वेश्चन इसके लिए यहाँ पे ब्रटलैंड कमीशन किसके लिए था, ठीक है, और यहाँ पर क्वेश्चन क्यों सही है हमारा, क्यों गलत है, उसका स्टेटमेंट यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, जल्दी आंसर करो, लास्ट क्वेश्चन बचा है। धारणीय विकास की संकल्पना किससे संबंधित है? लास्ट क्वेश्चन है, जल्दी जल्दी करो और वीडियो को लाइक कर दो भाई अगर पीडीएफ चाहिए तो, विद एक्सप्लेनेशन सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। धारणीय विकास की संकल्पना किससे संबंधित है? सही आंसर है option number D, intergenerational equity यानी अंतर पीढ़ी साम्य। Thirty five option number D, option number D इस क्वेश्चन का सही आंसर है। पढ़ लीजिएगा, डिटेल भी दिया हुआ है। लास्ट क्वेश्चन, सतत विकास के संबंध में कौन सा गलत है? Which one is incorrect regarding sustainable development? सतत विकास के संबंध में कौन सा गलत है? थैंक यू आशु भाई, सबने सपोर्ट करना है, सब लोग भाई मेंबर बन जाओ, हम लोग सब साथ में तैयारी कर रहे हैं तो भाई इतना तो आप लोग कर ही सकते हो। सब लोग मेंबरशिप ले लो जल्दी से, क्योंकि मैं बहुत ही जल्दी मेंबरशिप मोड ऑन करने वाली हूँ। तुम लोग निकालते नहीं हो ना, सिर्फ नब्बे रुपए नहीं निकाले जा रहे महीने के, हद हो गई भाई। और यहाँ पर एक पीडीएफ नब्बे रुपए की नहीं मिलती, यहाँ तो सिर्फ मेंबर बनना है आपको। थर्टी सिक्स का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, आर्थिक विकास से तात्पर्य केवल समय की लंबी अवधि के लिए अर्थव्यवस्था में वस्तुओं के प्रवाह से है।
इसका एक्सप्लेनेशन भी है ना, यानी कि मतलब सिर्फ क्वेश्चन ही नहीं है, आंसर भी है। तो 36 क्वेश्चन। अब मैं एक चीज जो आप लोगों को बताना चाह रही थी कि आपने जो आज क्वेश्चन सॉल्व किए हैं, आईएएस के एग्जाम में आए हुए क्वेश्चन हैं, पीसीएस के एग्जाम में आए हुए क्वेश्चंस हैं, ऑलरेडी पीवाईक्यूज में पूछे गए क्वेश्चंस हैं जो इस समय आपने सॉल्व किए UGC NET के लिए। यानी ये क्वेश्चन ही उठा उठा के UGC NET में आपको दिए जाते हैं। तो अपने लिए क्लैपिंग करिए, अपने लिए क्लैपिंग करिए, क्योंकि आज आपने हिमाचल पीसीएस का, यूपी लोअर का, सीडीएस का, यूपी पीसीएस का, उसके अलावा अगर मैं बात करूँ आईएएस का, ठीक है, आईएएस के अलावा एक मिनट होल्ड करो जरा सा, और कौन सा था यहाँ पे, आईएएस प्री यूपीपीएससी एग्जाम के क्वेश्चंस को सॉल्व किया है और यही क्वेश्चन आपके UGC NET में आ रहे हैं। आप लोग समझ रहे हो मेरी बात, मैं कहना क्या चाह रही हूँ कि आपका जो लेवल है एग्जाम का बढ़ता जा रहा है। सीडीएस के एग्जाम में पूछा गया, यूपी आरओ एआरओ के एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है ये, बीपीएससी के एग्जाम में पूछा गया question, UP lower IAS PCS UP PCS में पूछा गया क्वेश्चन है। यानी आज आपका लेवल इतना हार्ड लेवल था और उम्मीद नहीं थी मुझे कि इतना अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिलने वाला है। तो आज अपने लिए क्लैपिंग कर लो, आज अपने लिए क्लैपिंग कर लो। और यकीन ना हो तो मैं क्वेश्चन का आप लोगों को बता भी सकती हूँ किस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन था, किस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन था, ये भी मैं आपको बता सकती हूँ। तो अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर सकते हो, अगर आप आईएएस पीसीएस के क्वेश्चंस को क्रैक कर सकते हो, तो UGC NET के क्यों नहीं कर सकते। पहला ही क्वेश्चन जो मैंने आपसे पूछा था वो भी यूपीपीएससी का एग्जाम का था, ठीक है। तो यहाँ पर जाने से पहले अगर आपको लगता है कि नहीं भाई बहुत ज्यादा अच्छे क्वेश्चंस हैं और ऐसे ही लेवल हम लोगों को चाहिए एग्जाम में, तो जल्दी से वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दो। अपने जो भी फ्रेंड सर्कल हैं जो UGC NET की तैयारी कर रहे हैं उन तक जरूर पहुंचाओ। और जाने से पहले वीडियो को रेटिंग करते जाओ कि हाँ भाई कितना मजा आया आज। यस मुकेश, सेट एग्जाम में भी यही सिलेबस आता है। मतलब आज तो अपने लिए भी क्लैपिंग करो क्योंकि तुम लोगों ने आज बहुत ही बड़ा एग्जाम का Environment सेक्शन क्रैक किया है। Thank you very much, all the very best. आगे आगे जैसे जैसे एग्जाम आएँगे लेवल टफ होता जाएगा, तो इसलिए तैयार रहो, रेडी रहो। और चलिए thank you very much, good night, take care. Sonam, साढ़े आठ साढ़े नौ बजे क्लास होती है, बाकी आप लोग वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे देख सकते हो Telegram लिंक, Telegram सब लोग ज्वाइन कर लो जिससे कि जितनी भी क्लासेस हैं उसकी अपडेट मिल सके, ठीक है। चलो थैंक यू वेरी मच बच्चा, thank you, God bless you, take care.